Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोग का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप SSC GD का exam दे रहे हैं या फिर किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा का जिसमें आपको हिंदी के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो यहाँ पर आज मैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का लगभग 100 क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। आने वाली परीक्षा में इसमें से प्रश्न जो है वो इस तरह के पूछे जा सकते हैं, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। जिसकी गर्दन सुंदर हो, ठीक है, जिसकी गर्दन सुंदर हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? ये अनेक शब्द है, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो जिसकी गर्दन सुंदर हो उसको कहते हैं सुग्रीव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो किए हुए उपकार को नहीं मानता हो उसको क्या कहते हैं? ठीक है, जो किए हुए उपकार को नहीं मानता उसको कहते हैं कृतघ्न, ठीक है, ये देखिए कृतघ्न कहते हैं उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, जो किए गए उपकार को मानता हो, जो किए गए उपकार को मानता हो तो उसको कहते हैं कृतज्ञ, इस तरह से होगा कृतज्ञ, ठीक है। नेक्स्ट है, जो अंडे से जन्मता है तो उसको कहते हैं अंडज, ठीक है, जो अंडे से जन्मता है अंडज। और जो बाएं हाथ से हथियार चलाने में जो है वो सधा हो उसको कहते हैं सव्यसाची। जो बाएं हाथ से हथियार चलाने में सधा हो यानी निपुण हो तो उसको कहते हैं सव्यसाची। और जो विलंब से काम करे या टालता रहे उसको कहते हैं दीर्घसूत्री, यानी जो देरी से काम करे या काम को टालता रहे, दोनों में से किसी भी तरह से प्रश्न जो है पूछ सकता है, तो वह है दीर्घसूत्री। जो कठिनाई से पचता हो, ठीक है, तो उसको कहते हैं कुपाच्य। और जो आसानी से पचता हो उसको कहते हैं सुपाच्य, ठीक है। ये दो क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए आगे क्वेश्चन है, जिसके नख सूप के समान हो तो उसको कहते हैं शूर्पणखा, ठीक है। उसके बाद देखिए, जिसके सिर पर चंद्रमा हो उसको कहते हैं चंद्रशेखर। अगला है, जिसके 10 आनन हो तो वह है दशानन। और जिसका जन्म निम्न जाति में हुआ हो उसको कहते हैं अंत्यज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदा घूमते रहने वाला उसको कहते हैं घुमंतु या घुमक्कर भी आपको देख सकते हैं। नेक्स्ट है, मनन करने योग्य, तो यह है मननीय, ठीक है। नेक्स्ट है, भोजन करने की इच्छा, तो इसको कहते हैं बुभुक्षा। और जिसे सरलता से पढ़ा जा सके सुपाठ्य, यानी आसानी से पढ़ा जा सके सुपाठ्य। नेक्स्ट है, जिसे पढ़ा न जा सके अपाठ्य। और जिस स्त्री का पति मर गया हो उसको कहते हैं विधवा। और जिस पुरुष की पत्नी मर गई हो उसको कहते हैं विधुर। नेक्स्ट है, लाभ की इच्छा, तो यह है लिप्सा, ठीक है। आदि से अंत तक, तो इसको कहते हैं अद्योपांत, आदि से अंत तक अद्योपांत यहाँ पर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पीछे जन्म लेने वाला, पीछे जन्म लेने वाला क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अनुज, ठीक है। और जल से जन्म लेने वाला क्या कहलाता है? जलज, जलज कहलाता है जल से जन्म लेने वाला, जिसका निवारण नहीं किया जा सके। SSC GD 2011 में पूछा जा चुका है, तो इसको कहते हैं दुर्निवार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखिए, जिसकी उपमा न हो, ठीक है, उसको कहते हैं अनुपम, जिसकी उपमा न हो उसको कहेंगे अनुपम। नेक्स्ट है, अनुचित बात करने के लिए आग्रह, अनुचित बात के लिए आग्रह, तो इसको कहते हैं दुराग्रह, दुराग्रह। नेक्स्ट है, जो सब कुछ जानता हो उसको कहते हैं सर्वज्ञ।
ठीक है, सर्वज्ञ कहते हैं जो सब कुछ जानता हो, और जो कम जानता हो यानी बहुत कम जानकारी है उसको कहते हैं अल्पज्ञ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है जो धरती फोड़कर जन्मता हो उसको कहते हैं उद्भिज। ठीक है, देख लीजिए उद्भिज किस तरह से लिखा है, उद्भिज। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो पहले हो चुका हो उसको कहते हैं भूतपूर्व, और जो पहले हो चुका उसको कहते हैं भूतपूर्व, और जो पहले सुना गया हो उसको कहते हैं श्रुतपूर्व। ठीक है, और जो पहले कभी नहीं हुआ है वो उसको कहते हैं अभूतपूर्व। ठीक है, या अद्भुत भी आप कह सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, जो पहले कभी नहीं सुना गया उसको कहते हैं अश्रुतपूर्व, और जो कल्पना से परे हो कल्पनातीत या अकल्पनीय भी होता है। जो आशा से परे हो आशातीत, और दोपहर के बाद का समय अपराह्न, दोपहर के पहले का समय पूर्वाह्न। पंख से जन्म लेने वाला पंकज, और जो तोड़ा न जा सके अभेद्य। ठीक है, अभेद्य है, अभेद्य। ठीक है, अभेद्य जो तोड़ा न जा सके। नेक्स्ट है समुद्र की आग, तो इसको कहते हैं बड़नवाल। ये क्वेश्चन SSC GD 2015 में पूछा गया है। पेट की आग को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं जठराग्नि। ठीक है, जठर अग्नि, इससे मिलकर बना है जठराग्नि। नेक्स्ट है जंगल की आग, जंगल की आग को क्या कहते हैं? दावानल। और जिसके हाथ में चक्र हो उसको कहते हैं चक्रपाणी। जिसकी चार भुजाएं हो चतुर्भुज। जिसके आने की तिथि निश्चित न हो तो वो होता है अतिथि। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। जिसके सामने कोई दूसरा न हो अद्वितीय, और जिसके आर पार देखा जा सके पारदर्शक। पीने की इच्छा पिपाशा कहलाती है, और पीने को इच्छुक जो होगा वो पिपासु कहलाएगा। ठीक है, अगर पीने की इच्छा है तो पिपासा, और इच्छुक है तो वो पिपासु। नेक्स्ट है दो बार जन्म लेने वाला उसको कहेंगे द्विज। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दो बार पीने वाला, तो इसको कहते हैं द्वीप। और जिसका कोई शत्रु न जन्मा हो अजात शत्रु, इस बार भी पूछा गया SSC GD में 2019 के अभी जो एग्जाम चल रहा है 2018 वाला पेपर, ठीक है, उसमें जिसका पति जीवित हो उसको क्या कहते हैं? सधवा। ठीक है, मल से जन्म लेने वाले को क्या कहेंगे? मलज। इस तरह का क्वेश्चन याद रखिएगा। जल से जल लेने वाला जलज, पंख से जन्म लेने वाला पंकज, ठीक है, मल से जन्म लेने वाला मलज, पिंड से पैदा होने वाला पिंडज, अंड से पैदा होने वाला यानी अंडे से पैदा होने वाला अंडज, पहले जन्म लेने वाला तो इसको कहेंगे अग्रज, और पीछे जन्म लेने वाला आपको अभी इससे पीछे बता दिया है। ठीक है, नेक्स्ट है पहले जन्म लेने वाला अग्रज, आकाश में विचरण करने वाला खेचर या फिर नभचर। ठीक है, नेक्स्ट है दिशा में विचरण करने वाला निशाचर, आकाश को चूमने वाला गगनचुंबी, ये भी पूछा गया है SSC GD 2019 में यानी 18 के एग्जाम में। सिर से पैर तक आपाद मस्तक, खाने योग्य या पीने योग्य, तो खाने योग्य हो गया खाद्य, और जो पीने योग्य हो गया उसको कहते हैं पेय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुनने योग्य, तो इसको कहेंगे श्रव्य, श्रव्य। और गाने योग्य तो ये हो जाएगा आपका गेय। उसके बाद है अनुकरण योग्य, अनुकरणीय। जो पुरुष लोहे के समान बलिष्ठ हो, लौह पुरुष, ठीक है। जिस स्त्री को कोई संतान न हो, बंध्या, या वहां पर ऑप्शन में और भी जो होगा इससे रिलेटेड। जीतने की इच्छा, जिगीषा। जो मोक्ष चाहता है, मुमुक्ष। दुख देने वाला, दुखदाई या दुखद। उसके बाद सुख देने वाला, सुखदाई या फिर सुखद। कम बोलने वाला, मितभाषी, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। उसके बाद शत्रु को मारने वाला, शत्रुघ्न। कविता करने वाली स्त्री, कवयित्री। देखिए कवित्री किस तरह से लिखा जाता है ये याद रखिएगा, बहुत अच्छा है ये, वर्तनी शुद्ध करने में भी पूछा जा सकता है। कविता करने वाला पुरुष कवि, नाचने वाला पुरुष नर्तक, और नाचने वाली स्त्री नर्तकी। तो आपसे जो है वो स्त्रीलिंग भी पूछा जा सकता है कि नर्तक का स्त्रीलिंग क्या है, तो नर्तकी। नेक्स्ट यहाँ पर अभिनय करने वाला व्यक्ति अभिनेता, गाना गाने वाली स्त्री गायिका, गाना गाने वाला पुरुष गायक, उपन्यास लिखने वाला उपन्यासकार, कहानी लिखने वाला कहानीकार, नाटक लिखने वाला इसी तरह से नाटककार, शीघ्र कविता लिखने वाला तो आशु कवि, और मरने तक आमरण, ठीक है। उसी तरह से जीवन तक आजीवन, संकटकालीन स्थिति तो आपातकाल, अधिक वर्षा उसको कहेंगे अतिवृष्टि, चार वेदों को जानने वाला तो होता है चतुर्वेदी। उसके बाद है महल के भीतर का भाग अंतःपुर, और जहाँ नाटक खेला जाता है उसको कहते हैं रंगमंच, ठीक है। रघु की संतान तो रघुवंशी, कांति का पुत्र कौंतेय, राधा का पुत्र राधेय, विदेही का पुत्र वैदेही, जनक की पुत्री तो ये हो जाएगी जानकी, पत्नी का भाई तो ये साला, माँ का भाई मामा, विश्वास के योग्य विश्वसनीय, पूजा के योग्य पूजनीय, विष्णु का उपासक वैष्णव, शिव का उपासक शैव, शक्ति का उपासक शाक्त। तो ये सारे प्रश्न जो हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के लिए था, जो कि SSC GD के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था। तो ये 100 प्रश्न थे। उम्मीद करते हैं वीडियो आप सभी लोग को पसंद आई होगी। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you so much. आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।